Assalamualaikum, मेरा नाम मोहम्मद रेहान है और आप देख रहे हैं pharmacytechnicianacademy YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम hospitalpharmacy के topic प्रिवेंशन हेल्थ को पढ़ने जा रहे हैं। EPI और cdc भी इसके अंदर आएगा, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले definition, it is identification and minimizing the risk factor for disease, improve the course of an existing disease and screening for early detection of disease. यानी कि किसी भी डिजीज़ के रिस्क फैक्टर को कम करना, कोई भी डिजीज़, कोई बीमारी जो हमें ख़तरा जो पैदा कर रही है उसके ख़तरे को कम कर देना, जो डिजीज़ एग्जिस्ट कर रही है उसकी पावर को कम कर देना, और अर्ली डिटेक्शन ऑफ डिजीज़ यानी कि किसी मरीज़ को वो बीमारी लगने से पहले ही हम उसको डिटेक्ट कर लें। It also include public health achievement such as vaccination program and control of many infectious disease including polio, diphtheria, typhoid, yellow fever and smallpox. सबसे पहले cdc, communicable disease control. अब communicable disease क्या होती हैं? Which transmitted directly और indirectly from one person to another. These disease can be prevented by practicing hygiene and improving the living standard of general public. अब इसमें ज़रा सी एहतियात के साथ जो है हम इन बीमारियों से बच सकते हैं। अब ये हम क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि a pharmacist being is directly contact with the general public is in a better position to educate the people about the general aspect of communicable disease. क्योंकि फार्मासिस्ट जो है वो आम पब्लिक के साथ बहुत ज़्यादा डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में होता है, तो इसलिए कम्युनिटी फार्मासिस्ट जो है हमने पिछली वीडियो में भी पढ़ा था, वो बेहतर तौर पे गाइड कर सकता है। Their causes, how this disease spread, their prevention and control. अब पाकिस्तान के अंदर जो communicable disease है मोस्टली वो कौन सी हैं? तो सबसे पहले इसमें एक टर्म दी हुई है epidemic. Pakistan is at high risk of epidemic. Epidemic क्या होते हैं? Wide spread occurrence of an infectious disease in a community at a particular time, यानी कि वो डिजीज़, वो Infectious disease जो कि कम्युनिटी के अंदर एकदम फैल जाए। इसके बहुत ज़्यादा ख़तरात होते हैं पाकिस्तान के अंदर, because, because of over crowded cities, क्योंकि हमारी सिटीज़ के अंदर आप देखें कि बहुत ज़्यादा आबादी हो गई है जबकि गांव के अंदर इतनी नहीं है। अनसेफ ड्रिंकिंग वाटर, पानी हमारा साफ़ नहीं है। इनएडिक्वेट सैनिटेशन, सफाई का कोई ख़ास निज़ाम नहीं है। पुअर सोशो इकोनॉमिक कंडीशन, गरीब लोग बहुत ज़्यादा हैं। Low health awareness, health awareness नहीं है। और inadequate vaccination coverage, vaccination proper तरीके से नहीं हो पाती। अब जो मोस्ट कॉमन है वो चिकन पॉक्स है, बच्चों में अक्सर हो जाती है। इन्फ्लुएंजा है, ट्यूबरक्लोसिस टीबी है, हेपेटाइटिस है, मीज़ल्स है और एड्स है। अब ये मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है इसका?
They may be transmitted by direct or indirect method depending on the infectious agent. अब direct contact is is established through touching, kissing, speaking and handshake. Infection may be transmitted indirectly through vehicle, यानी कि सवारी के ज़रिए जिसके ऊपर हम सवार होते हैं उससे भी हमें लग सकता है, फूड के ज़रिए लग सकता है, किसी का जूठा खाने से, बीमार बंदे का जूठा खाने से, फ्लूइड और another thing that are infected person use. These disease are also transmitted through droplets of saliva, cough, sneezing और स्पीकिंग। ये आप जानते हैं। इसके बाद जो communicable disease है उसको हम कंट्रोल किस तरह से कर सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, लॉन्ग के तौर पे भी आ सकता है। तो इसके थ्री मेन कंपोनेंट हैं इसको रोकने के लिए। सबसे पहले controlling the reservoir, सबसे पहले एलिमिनेशन ऑफ रिजर्वायर और source whenever possible by early diagnosis और आइसोलेशन और limitation of movement of infected person, यानी कि जो सोर्स है जिसके बीमारी फैल रही है उसको ही रोका जाए, सबसे पहले उसको रोका जाए। उसको रोकने के बाद डिजीज़ की ट्रांसमिशन को रोका जाए, यानी कि जैसे हमने ऊपर पढ़ा कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट communicable disease जो हैं वो फैल जाती हैं। तो इसकी इंटरप्शन किस तरह से की जाएगी, जिस तरह कोरोना की मिसाल ले लें आप, कोरोना के अंदर सबसे पहले हमने सैनिटाइज़र यूज़ करना शुरू किए, कुछ स्प्रेज किए, लेकिन फिर भी उसके बावजूद भी डिजीज़ फैल रही थी। तो क्या किया गया, उसकी ट्रांसमिशन को रोका गया किस तरीके से, मास्क के ज़रिए, और फासला रखा गया, यानी कि छः फुट का फासला रखें और मास्क का इस्तेमाल करें। यह था interruption of transmission. उसके बाद है the succeptible host, यानी कि जिस मरीज़ को डायग्नोस हो गया था कि इसको कोरोना है तो उसको अलहदा वार्ड उसका स्पेशली रखा गया, सारी अलहदा उसकी चीज़ें कर दी गई। तो ये जो था ससेप्टेबल होस्ट को आम पब्लिक से दूर कर दिया गया। एंड फिर उसको क्या किया गया, क्योंकि उस वक्त वैक्सीन नहीं थी तो उसकी कीमोथेरापी की गई, मेडिसिन दी गई, और अगर वैक्सीन्स अब आ गई हैं तो अब वैक्सीन दी जा रही है। तो वैक्सीन किसके अंदर आती है, इस EPI के अंदर। EPI क्या चीज़ है, Extended Program on Immunization, जो बच्चों को लगाई जाती है वैक्सीन का पूरा चार्ट है इसका। तो ये चार्ट है, ये आप सिंपली देख लेंगे, ये रट्टे लगाने वाला है, ये भी लॉन्ग के अंदर आ सकता है, इंपॉर्टेंट है, एम सी क्यूज़ इसके अंदर से बहुत सारे बन सकते हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ इसकी जो जनरल टर्म्स है जो दी हुई हैं इसके अंदर, कि जिस तरह से इसकी पहली पहली लाइन में देखें बीसीजी दी हुई है, तो बीसीजी जो है वो टीबी की वैक्सीन है। इसके बाद ओपीवी है, ओरल पोलियो वैक्सीन, और इसके आगे लिखा हुआ है पीओ यानी कि पर ओरल, मुंह के ज़रिए दी जाती है, आपको पता है पोलियो की वैक्सीन। उसके बाद आगे है डीपीटी, एचईपीबी और एचआईबी, यानी कि डीपीटी से क्या मुराद है, डिप्थीरिया, हेपेटाइटिस बी और हीमोफाइलस इन्फ्लुएंजा टाइप बी।
ये हो गया OPV आ गया, ऊपर पढ़ा हमने oral polio vaccine. PCV, PCV क्या चीज़ है? न्यूमोकोकल वैक्सीन। पी इसके अंदर साइलेंट है तो इसलिए न्यूमोकोकल वैक्सीन। आगे नीचे वो रिपीट हो रहा है सारा। रोटा वायरस की वैक्सीन नहीं आ गई है, वो भी पर ओरल यानी कि मुंह के ज़रिए दी जाती है। आगे भी सेम रिपीट हो रहा है। आगे मीज़ल्स है, मीज़ल्स की वैक्सीन नवे महीने में लगती है और सबक्यूटेनियसली लगती है। इसके बाद hepatitis A, chicken pox, MMR। MMR क्या चीज़ है जी? मीज़ल्स, मम्स और रूबेला, इसकी वैक्सीन है सबक्यूटेनियस। उसके बाद फिर PCV, न्यूमोकोकल वैक्सीन। अब इधर दिया हुआ है डी टैप और ऊपर क्या दिया हुआ था? DPT। दोनों एक ही चीज़ें हैं, इसमें आगे पीछे जैसे डिफ्थेरिया, टेटनस और असेलुलर पर्टोसिस। तो ये इसकी ज़रा समझ लें मॉडिफाइड फॉर्म है ऊपर वाली वैक्सीन की। उसके बाद HIB, Haemophilus influenza type B, बाकी सारी वही हैं, typhoid, D tap, chicken pox, OPV, MMR, TT। TT से मुराद है टेटनस। और ये हो गई कंप्लीट। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। किसी किस्म का कोई सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये जो EPI का प्रोग्राम है ये दस बीमारियों के समझ लें वैक्सीनेशन के लिए लगाया जाता है। तो अल्लाह हाफिज़।